लहसुन की खेती करने वाले किसानों ने सरकार और जनता दोनों को खेती किसानी का अर्थशास्त्र अच्छी तरह से समझा दिया है। जनवरी 2023 के दौरान मंडियों में लहसुन महज पाँच रुपये प्रति किलो के भाव पर बिक रहा था, जबकि इस साल दाम दो सौ रुपये किलो है। फुटकर में तो उपभोक्ताओं को चार सौ रुपये तक का दाम चुकाना पड़ रहा है। ऐसा क्यों हुआ? इस सवाल का जवाब ही किसानों और उपभोक्ताओं दोनों की समस्याओं का समाधान है। दरअसल, दाम कम होने की वजह से किसानों ने खेती इतनी कम कर दी कि बाजार में लहसुन की क्राइसिस हो गई और दाम बढ़ गया। ऐसे में सीख यही है कि किसानों को इतना मत दबाइए कि वो घाटा सहकर पाँच रुपए किलो में लहसुन बेचने के लिए मजबूर हों, क्योंकि यही मजबूरी खेती कम करवा देगी, जिसका बोझ अंत में आकर उपभोक्ताओं पर ही पड़ेगा। इसलिए लहसुन ही नहीं, किसी भी फसल पर किसानों की जो लागत आती है उस पर मुनाफे का संतुलन बनाए रखने की जरूरत है, वरना एक साल किसान लुटेगा और दूसरे या तीसरे साल कंज्यूमर। लहसुन जैसी ही स्थितियां ही अगले साल तक प्याज को लेकर भी पैदा हो सकती हैं, क्योंकि इस साल वो export बैन की वजह से एक से दो रुपए किलो पर प्याज बेचने के लिए मजबूर हैं। फिलहाल लहसुन की बात की जाए तो इसका रकबा एक ही साल में दस फीसदी कम हो गया है, जबकि उत्पादन में आठ फीसदी से ज्यादा की गिरावट दर्ज की गई है, जिसका असर बाजार पर दिखाई दे रहा है। कम दाम से नाराज किसानों ने अपना गुस्सा दिखा दिया है। मध्य प्रदेश लहसुन का सबसे बड़ा उत्पादक है, इसलिए वहां पर इसकी खेती करने वाले किसानों को पिछले वर्ष काफी नुकसान हुआ था। उन्होंने उसी गुस्से में या तो रकबा कम कर दिया है या फिर उसकी जगह दूसरी फसलों की खेती कर ली है, जिससे बाजार में लहसुन की शॉर्टेज हो गई है। इसकी कीमत किसान भी चुका रहे हैं और उपभोक्ता भी। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के मुताबिक साल 2021 से 22 में देश भर में चार लाख इकतीस हजार हेक्टेयर में लहसुन की खेती हुई थी, जो 2022 से 23 के तीसरे अग्रिम अनुमान में घटकर मात्र तीन लाख छियासी हजार हेक्टेयर में सिमट गई, यानी एक ही साल में रकबा पैंतालीस हजार हेक्टेयर घट गया। इस तरह किसानों के गुस्से से रकबा दस दशमलव चार फीसदी कम हो गया। साल 2021 से 22 के दौरान देश भर में पैंतीस लाख तेईस हजार मीट्रिक टन लहसुन का उत्पादन हुआ था, जबकि 2022 से 23 के तीसरी अग्रिम अनुमान में यह घटकर बत्तीस लाख तैंतीस हजार मीट्रिक टन ही रह गया है, यानी एक साल में दो लाख नब्बे हजार मीट्रिक टन की गिरावट आई है। अगर परसेंट में देखें तो आठ दशमलव दो फीसदी की कमी, जिसकी वजह से लहसुन का दाम इस साल अपनी रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया है। Bureau report, Market Times TV.